तो भाई लोग कैसे हो? आ गया हूँ नई वीडियो के साथ और अपन बात करने वाले हैं आज के वीडियो में armando colaco सर के बारे में। colaco सर को यार काफ़ी लोग जानते होंगे, जो लोग फुटबॉल काफ़ी टाइम से देखते आ रहे हैं सो यार वो डेफिनेटली जानते होंगे, बट बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नहीं जानते हैं, जिनने फुटबॉल देखना अभी अभी चालू करा है, तो यार उनके लिए वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और जो जानते हैं उनको भी देखने में मज़ा आएगा, क्योंकि एक तरीके से मेमोरी रिलीव हो जाएगी यार कि क्या परफॉर्मेंस दिया था एज अ मैनेजर उनने जब वो dempo में थे, मज़ा आ गया था। बहुत सारे लोग रिमेंबर करते होंगे अभी भी। तो अभी अपन let's get into the video guys और बात करते हैं अपन की क्या क्या करा है armando colaco सर ने। सो यार armando colaco सर बॉर्न हुए थे गोवा में और वहाँ से उनने अपनी फुटबॉलिंग जर्नी चालू करी थी। फुटबॉलिंग जर्नी चालू हुई एज अ प्लेयर जो थे वो dempo के लिए खेले थे और उनका जो इन्फ्लुएंशियल career था वो मेनली एज अ प्लेयर नहीं एज अ मैनेजर था। और जैसे ही वो मैनेजर बने तो उनने क्या फीट अचीव करी अपन उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले यार आप लोग को ये बता देता हूँ मैं कि उनने अपना जो career था एज अ मैनेजर वो चालू करा था गोवा में ही, क्लब से, सीसा गोवा करके क्लब था वहाँ से चालू करा था और वहाँ पर भी वो छोटे मोटे टाइटल्स, छोटे मोटे लोकल टाइटल्स वहाँ पर भी जीते थे। उसके बाद फिर उनने चर्चिल ब्रदर्स के लिए साइन करा और चर्चिल ब्रदर्स जो लोग नहीं जानते उस समय की one of the you know teams थी जिनको यार बहुत मतलब रिनाउंड टीम है, सब बहुत सारे लोग जानते होंगे जिनने आई लीग देखा होगा या एन एफ एल देखा होगा उस उस टाइम पे। तो वहाँ पर भी यार उनने काफ़ी अच्छे फीट अचीव करे। वहाँ पर भी जाने के बाद उनने three Goa football league titles जीते थे और यार एन एफ एल में रनर अप ट्रॉफी भी जीती थी अपने नेशनल फुटबॉल लीग में। यार जो लोग नहीं जानते आ, मैं बता देता हूँ, आई लीग के पहले एन एफ एल होता था और उसके बाद फिर वो रीनेम होके आई लीग हो गया था। जैसे आप समझ लो जो लोग बार्कलेज प्रीमियर लीग देखते देखते हो तो बार्कलेज प्रीमियर लीग 1992 में हुआ था और उसके पहले अपन क्या बोलते थे उसको, ऑब्वियसली बात है इंग्लिश लीग टाइटल बोलते थे, तो वैसा ही है। सो, अब यार वहाँ पर भी उसने चर्चिल ब्रदर्स में बहुत सारी अच्छी फीट्स अचीव करी। फिर उसके बाद वो dempo में गए। dempo में जाने के बाद यार जो history बुक में जो प्रॉपर नाम है हर जगह dempo का आ गया है। मोस्ट सक्सेसफुल टीम बना दी dempo को उनने और जिस तरीके का फुटबॉल खेला है ना गाइस, मतलब मज़ा आ जाता है देख के यार, ऐसा फुटबॉल था वो। और आप लोग को देख के यार मैं बता रहा हूँ मज़ा आ, आ जाएगा जिनने देखा है उस समय फुटबॉल, खासकर dempo का, तो सीरियसली आप सबको मालूम होगा किस लेवल का फुटबॉल खेलते थे वो। तो dempo के बारे में बात करें तो dempo में आने के बाद यार उनने एन एफ एल टाइटल्स, दो एन एफ एल टाइटल्स जीत लिए थे और उनने dempo को ऐसा बनाना चाहा कि यार मतलब मज़ा आ जाए, लोग इम्प्रेस हो जाएं फुटबॉल देख के, और मुझे उनको सारी फीट्स अचीव करनी थी अच्छे लेवल तक की। उसके बाद फिर dempo में उनने जब वो आई लीग में उसका नाम चेंज हो गया और आई लीग में चेंज हो गया, तो आई लीग जब नाम बन गया तो तब थ्री आई लीग टाइटल्स जीते। और मुझे मालूम है जो लोग देखते होंगे, मुझे आज भी याद है 2011-12 सीज़न में जब मैं स्कूल से आता था, सीधे बैठता था और अपन टेन स्पोर्ट्स खोलते थे तो आई लीग आता था, और उस समय याद होगा आपको रेंटी मार्टिन्स कौन था। रेंटी मार्टिन्स गोल मशीन, मतलब ऐसे गोल मारता था ना भाई वो, मज़ा आ जाता था देख के। तो वो यार वन ऑफ द कहते हैं ना मोस्ट अमेजिंग सीजन्स था dempo का, मुझे देखने में बहुत मज़ा आया था। और यार जो भी लोग देखते होंगे उनको याद होगा रेंटी मार्टिन्स कैसा था, क्लाइमैक्स अपना लॉरेंस कैसा था, और ये लोग कैसे प्लेयर्स थे और dempo में किस तरीके से खेलते आए थे उस पीरियड ऑफ टाइम में। आ यार फिर उनने काफ़ी टाइटल्स जीते वहाँ पर, दुरंड कप भी जीता अपना, फेडरेशन कप भी जीता, तो उनने बहुत सारे टाइटल्स उठाए dempo में। और उसके बाद वो बन गए Indian national football team के कोच। अब यार Indian national football team के कोच बने तो सबने ये बोला कि इससे perfect fit Indian national football team के लिए कोच बनाना कोई हो ही नहीं सकता अगर इंडियन बंदे को बनाया जा रहा है तो। तो यार काफ़ी स्टेक्स हाई थी इनके ऊपर, बट ऑल दो जो उस समय टीम थी Indian national football team यार वो थोड़ी सी यार ऑफ चल रही थी, इन कॉन्फिडेंस भी लो चल रही थी, प्लेयर्स भी जो बने हुए थे वो रिटायरिंग के स्टेज में आ गए थे, तो यार बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशंस थी। वहाँ से Armando colaco सर को उठाना था टीम को, और डेफिनेटली उनको टाइम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, जो यार दिया नहीं गया, टाइम इतना ज़्यादा मिला नहीं, और उनका जो टेन्योर था वो एक साल में ख़त्म हो गया due to several other reasons also. Although guys जो एक साल का उनका टेन्योर था उसमें भी बुरे रिजल्ट नहीं आए थे, ठीक ठाक रिजल्ट देखने मिल गए थे। उसमें से यार अपन का एक रिजल्ट था कतर के against two one victory friendly win, तो वो भी एक अच्छा रिजल्ट था। हम लोग ने वन वन ड्रॉ खेला था मालदीव से, और टू टू ड्रॉ खेला था यूएई से वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग स्टेज के टाइम पे। तो यार ऐसे बहुत बुरे रिजल्ट नहीं थे, बस टाइम थोड़ा कम मिला था। फिर यार वहाँ से अपन बात करते हैं स्टाइल ऑफ प्ले के बारे में कि यार कैसा स्टाइल ऑफ प्ले था, और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस, क्योंकि स्टाइल ऑफ प्ले की वजह से ही Armando colaco सर जाने जाते हैं। उस समय इंडिया लॉन्ग बॉल पासिंग ही चलती थी, लॉन्ग बॉल लॉन्ग बॉल, मतलब एक अलग ही टाइप का फुटबॉल चलता था, हवा में ही चलता था। और बहुत सारे लोग एग्री करेंगे इस चीज़ से। अपन देखते थे इंडियन फुटबॉल आई लीग, तो ये अपन को बहुत टीमों में देखने मिलता था, बहुत सी टीमें अच्छी थी, बट सबसे अच्छी उसमें dempo थी। और dempo को जिस तरीके का short passing, possession based football, मतलब उस समय पे इंडिया में ही खिलाना बहुत बड़ी बात थी और बहुत अच्छे से खिलाना। और, और ऐसा नहीं है कि dempo में बहुत सारे फॉरेन प्लेयर्स ही थे, वहाँ पर इंडियन प्लेयर्स थे, काफ़ी इंडियन प्लेयर्स थे जो Indian national football team के लिए ऑलरेडी खेल रहे थे। तो बहुत ही अच्छे तरीके से खिलाया, short passing, possession based football, space create करना, मतलब मज़ा आ जाता था देख के। और उस समय उनको बोला जाता था कि यार वो एक तरीके के इंडियन बार्सिलोना टाइप की टीम है और वो इस तरीके का फुटबॉल खेलती थी। मज़ा आता था, फैंस पसंद करने लगते थे dempo का स्टाइल ऑफ प्ले, और हम चाहते थे कि इंडिया में ये जो स्टाइल ऑफ प्ले इनहेरिट हो, ये आए, और ये पॉसिबल है, ऐसा नहीं है ये नहीं पॉसिबल है। और Armando colaco सर यही चीज़ चाहते थे इंडियन नेशनल टीम में भी इनहेरिट कराना।
तो वो जो फुटबॉल था वो बहुत ही सॉलिड चल रहा था उस समय और सबको देखने में मज़ा आने लगा था। और अभी Armando colaco सर बहुत एम्फेसिस देते हैं इस बात के लिए कि यार आप यार जो अपने indian football team जो है या अपने जो आईएसएल में मोस्टली इंडियन कोचेज़ होने चाहिए। और यार वो चाहते हैं इंडियन कोचेज़ जो ये रूट को समझते हैं, इस जगह को समझते हैं, उनका कहना यह है कि वो अगर फॉरेन कोचेस में भी हैं साथ में उनके मान लो, तो असिस्टेंट कोच तो होना ही चाहिए इंडियन की भाई वो उनको यहाँ का इंसाइट भी दे पाए एटलीस्ट कि क्या चलता है यहाँ पर, कैसे कराना है, वो एक हेल्पिंग हैंड टाइप कराएं। और मेनली अब तो ये सिचुएशन है कि नहीं असिस्टेंट नहीं, मेन हेड कोच ही उनके हिसाब से होना चाहिए जो इंडियन होना चाहिए, इंडियन ओरिजिन होना चाहिए। और ये वो चाहते हैं कि जब से यार कितना टाइम हो गया, आप सब पहले मैंने भी वीडियो में बोला है कि हमारे पास लगातार तीन कोचेस जो अभी आए हैं, जो छः साल से चलते आ रहे हैं, सात साल से, वो कौन है? सारे फॉरेन कोचेस हैं। तो इंडियन कोचेस का टाइम वो उनका कहना है आ जाना चाहिए। और उनने रिवॉल्यूशनाइज करा है इंडियन फुटबॉल को बहुत सेंस में अपने स्टाइल ऑफ प्ले से। और यार dempo में जो खासकर history क्रिएट करी है यार, जो भी फ़ैन हो गया Armando colaco सर का, और या तो यार जो भी इंडियन फुटबॉल देखता होगा उस समय पे वो जानता होगा what kind of feat उनने अचीव करी है, जो अनबिलीवेबल है सीरियसली। तो गाइस आज का जो video था वो Armando colaco सर के ऊपर था। मैं उनको उस समय जब मैं देखता था, मैंने चालू करा था आई लीग देखना गाइस थोड़ा थोड़ा जब मैं स्कूल से आता था सेवन एट के टाइम से चालू करा था, सेवन एट सीज़न, एट नाइन सीज़न, जब मैं आर्सेनल को सपोर्ट करता हूँ, जब से ही सपोर्ट करता हूँ, तो उस समय ये भी थोड़ा थोड़ा देखने लगा था, बस सीरियसली नहीं देखता था। मेरा फर्स्ट सीरियस सीज़न था वो था अपना टेन इलेवन से, और फिर इलेवन ट्वेल्व का तो मैंने बहुत अच्छे से देखा था, मज़ा आने लगा था देखने में सीरियसली यार। और इतना इंटरेस्टिंग हो गया था कि यार गोल स्कोर पड़ रहे हैं, dempo बहुत ब्यूटीफुल फुटबॉल खेल रही है, मज़ा आता था देखने में। तो यार मैंने उसके बाद ही पता करना की कोशिश करी कि क्या है, कैसे है Armando colaco सर, ये इंडियन फुटबॉल का क्या सीन है, सिनेरियो है। आप लोग ने अगर अभी देखना चालू करा है तो थोड़ा सर्च कभी कभार फ्री टाइम में मारते रहो, नई इन्फॉर्मेशन मिलेगी, नई चीज़ें मालूम पड़ेंगी। और मैं तो video डेली लाता ही रहूँगा यार कुछ ना कुछ नई इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड इंडियन फुटबॉल के बारे में, जो नए लोगों को नहीं मालूम है या जो लोग नहीं देख रहे हैं फुटबॉल अभी उनको नहीं मालूम है। So guys that's all from today's video. कुछ पॉइंट छोटे मोटे इधर हो सकते हैं Armando colaco सर के बारे में, छोटी चीज़ें मैंने मिस कर दी होंगी जो उनने करी होंगी, क्योंकि मैं प्रिसाइज video बनाना चाहता था तो और भी चीज़ें हैं, बट मैंने सोचा कि यार प्रिसाइज फॉर्म में जितना बता सकूं आपको बताऊं। तो गाइस मज़ा आया हो तो यार लाइक करना, subscribe करना, और आगे video आते रहेंगे, इम्प्रूवमेंट जारी है, समझ रहा हूँ कैसे बनाने हैं video. तो गाइस स्टे ट्यून्ड, अच्छा लगे तो subscribe करना गाइस, क्योंकि नए वीडियोस आते रहेंगे रोज़। Take care guys, bye bye, peace, जय हिंद।